असलाम अलेकुम शाजी मूबाइल पर उसाम दे दोस्तों आज आपको अन्बुक्स करके दिखाएंगे बेसस कंपनी का जो 20 वाट का मेगनेटिक वाइरलेस क्विक चाजिंग पावर बैंक 10,000 अमेच 20 वाट यह जो एपल का मैग सेफ है यह उसका तोड है जो 23,000 पे काता है तो यह बेसस आपको पता लीडिंग ब्रैंड असेसरी बनाने में बहुत पॉपुलर है बहुत जबर्दस इनकी क्वाल्टी होती है त और यह है कितने का पाकिस्तान में इसकी प्राइस यह है जी तकरीबन 7,900 यान कि 8,000 पे से भी कामेहा पुजिकीन करें इतने में तो इनका जो मैक सेफ है सिंपल जिसमें कोई बैटरी बगरा नहीं होती वो एपल का वो आता है तो यह जो लोग थोड़े पैसों में अपने एपल पे अच्छा एक वार्लेस मेगनेटिक चार्जर लेना चाहते हैं पावर बैंक वाला तो उनके लिए बहुत अबर्दस ओप्शन है यह एपल के इलावा जो फास चार्जिंग डवाइसिस हैं उनको भी स्पोर्ट करता है मैं आपको इसका सारा प्रैक्टिकल करके दि ठीक है मुफ्तिलिफ साइजेस फूम के यह बता रहा है कि इसको पर कैसे आपर करने हैं अच्छा इधर क्या है जी इधर ही वो अपनी लेंग्विज में बता रहा है इंग्रिश भी है वैसे तो 20 वाट और दूवल मोड और इसके लाबा टूवे फास चार्जिंग तो यह ह पर निखालते हैं इसका मोडल नमबर को लिखा हुआ इसको पर मेरा है बस इतने काफी है जो इसका नाम है वो ही आप इसकी पेचान समझें इसको निकालिया बडा प्रीमियम किसम्कि पैकिंग है और यह इसको निकालकर रेमूव किया इसमें आपको टाइप सी केबल साथ में लेगी फास्ट चार्जिंग वाली ठीक है तो इसको निकालते हैं इसके नीचे से को स्टिकर वगएरा को वरेंटी कार्ड वगएरा ये आपको यूजर गाइड ये चीज़ें मिलती हैं सीधा सीधा हम अपनी डिवाइस की तरफ आते हैं इन चीज़ों को पर करते हैं आप देखें पहले तो ये इसकी फिंशिंग देखें इसका मिटेरियल देखें कितना जबर्दस इन्वों ने इसमाल किया यहां पर इसके मैगनिट है आपको पता है आपल के नई डिवाइस में मैक सेव मैगनिट की तरह चिपक भी जाती है तो ये भी इस पर चिपक जाएंगी अगर आपके पास 12 सीरीज 30 सीरीज है तो चिपक जाएगी ये देखें आप दो इसमें आपको इसको सिधा से करते हैं डबल आपको ये इसमें चार्जिंग पोर्ट मिलती है ये देखें जी टाइप सी आउट इन और यूएस बी आउट ये इसमें दोगा इनके इदर से तो जाहरी बाता आप सिर्फ आउट ही ले सकते हैं और इदर इन आउट दोनों की आउप्चिन है यानि के यहां से आप चार्जिंग भी कर सकते हैं और यहां से आप चार्जिंग ले भी सकते हैं तो फास्ट चार्जिंग वाली पोर्ट भी गलबन यही है ब इनको बाद में खुद भी देख सकते हैं तो बड़ा सिंपल सा खुबसूरज सा है तो सबसे पहले इसमें जो करना क्या है आपने ये केबल में हम इसकी एक दफाँ खोल लेते हैं अच्छा जी सबसे पहले हम एपल का को फून लेते हैं उसको इसको उपर रखते है अब आप देखें यह चारजिंग नहीं हुई तो इदर से आपको बैच चल गया कि इसको ओन करना पड़ेगा तो इसके लिए इसका यहाँ पर एक बटन है जैसे आप इसको प्रेस करेंगे इसमें पावर आ जाएगी और साथ यह इसकी एक पावर वाली लाइट आप देखें यह ओन भी हो गई है तो अब जब आप इसके उपर यह रखेंगे एपल का फून तो यह देखें इसने चारजिंग शुरू करती है ठीक है अब इसमें मेगनेट है लेकिन इसमें नहीं है फून में इसलिए नहीं है अगर अब 12 या 13 सिर्स के फून होंको तो यह उनके साथ चिपक जाएगा अच्छा इसके बाद हम देखते हैं कि इस पे यह सामसंग का मेरे पास फून है सामसंग S10 इसको रखके देखते हैं यह देखें आपने इसने आपको नज़र आरा फास चारजिंग शुरू कर दी है आप देखें इसको पर मैसेज आ रहा है मैं इसको उठाता हूँ उपर यह आपको दिखाता हूँ यह देखें फास्ट वाइलस चारजिंग आपको वाजिया नज़र आ रहा है तो यह बड़ी जबर्दस चीज़ है अच्छा अब इसको आपने देखा यह जब फास्ट वाइलस चारजिंग करता है तो तर आपको एक से लाइट बंद होगी थोड़े दर को पर इसका डिस्प्ले बंद हो जाएगा ओन करने के लिए इसको एक दफा दुबाना है तो यह थी आज की वीडियो जी यह जो बेसर्स का क्विक चार्जिंग पावर बैंक है मैगनेटिक वाइलस और इंचला फिर किसी वीडियो में दुबारा हाजर होंगे तब तके लिए लिए लाइफिस